सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष पतंजलि जी के ग्रंथ योग सूत्र के प्रथम अध्याय के तृतीय सूत्र पर चर्चा करने जा रहा हूँ। महर्षि पतंजलि जी यहाँ कहते हैं, तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थानम, यानी तब दृष्टा की स्वरूप में अवस्थिति होती है। तब का अर्थ यहाँ पर है कि चित्त की वृत्तियों के निरोध पर। इसके पिछले सूत्र में उन्होंने बताया था, योगस्य चित्त वृत्ति निरोध। तो चित्त की वृत्तियों का जब निरोध हो जाता है, तब जो दृष्टा है, यानी जो साधक है, तो उसकी स्वरूप में अवस्थिति होती है। तो यहाँ पर दृष्टा शब्द का प्रयोग किया गया है, यह ज़्यादा एक्यूरेट है। साधक कहने से तो साधक से बहुत सारी चीज़ों की बात आती है, परंतु आपको समझाने के लिए मैंने साधक कहा है, यहाँ दृष्टा कहा है, यानी साधक का वह चित्त का अंश जो कि अनुभूत कर रहा है, यानी साधक के अनुभूति केंद्र की बात हो रही है यहाँ। तो साधक जिन के माध्यम से अनुभूत करता है, वहाँ पर जो दृष्टा है उस स्थान पर भी दृश्य और जो माध्यम है वह दृष्टा दृश्य और दृश्यमान और जो हमारी जो दृष्टि है, इन सब का जो एकत्व जब हो जाता है, तब वास्तव में वह दृष्टा भी नहीं कहा जा सकता वैसी स्थिति में। तब वह शुद्ध चित्त हो जाता है। तो जब शुद्ध चित्त हो जाता है तो चिदानंद स्वरूप हो जाता है। तो वहाँ पर फिर दृष्टा भी नहीं कहेंगे, वो दृष्टा से भी ऊपर की अवस्था हो गई, क्योंकि वहाँ पर दृश्य, दृष्टि और सब एकाकार हो गए, तदाकार हो गए। तो यहाँ पर उसकी स्वरूप में अवस्थिति हो जाती है। स्वरूप यानी चेतन तत्व में, परम चेतन तत्व में, जिसको कि परमात्मा कहते हैं। तो चित्त की जो शक्ति है, वह चित्त की जो शक्तिमता है तो शक्ति और शक्तिमान दोनों तदाकार हो जाते हैं। जब तक उन दोनों में कुछ भिन्नता है, तब तक वो अभ्युत्थान काल कहलाता है। और जब पूर्ण तदाकार की अवस्था आ जाती है, तब वह केवल अवस्था की उपलब्धि होती है। तो विवेक ख्याति की जो अवस्था है, जिसमें कि चित्त शुद्ध सत्य हो जाता है, वो पूर्ण एकाग्रता की अवस्था होती है। और अब वैसी अवस्था है, इस पॉइंट पर वो आ चुका है कि अब वहाँ से वह डिफोकस होकर के एकाग्रता अब जो है अनंत अवस्था में जाएगी। वह अनंत अवस्था ही वास्तव में तदाकारता की अवस्था है, जिसको स्वरूप अवस्थिति कहते हैं। तो विवेक ख्याति जो है वो अंतिम सात्विक वृत्ति है। और वृत्ति का अर्थ मतलब वृत्त की तरह जो दोहराया जा रहा है, जो अनुभव। तो अब वहाँ से वो हट करके अब आसक्ति वहाँ से हट जाती है। वृत्ति अब इतनी सूक्ष्म हो गई है कि वास्तव में वह वृत्ति भी नहीं रह गई। तो सात्विक वृत्ति का भी लोप हो जाता है। तो वह गुणातीत हो जाता है। तो गुणातीत अवस्था में वैराग से भी ऊपर हो जाता है, वीतराग हो जाता है। तो यहाँ पर जो है आत्मदर्शन, दिव्य दर्शन, ईश्वर दर्शन होता है। अब उस चेतन तत्व को कोई ईश्वर दर्शन ना कहना चाहे तो बात अलग है, लेकिन शास्त्रों में ईश्वर दर्शन बताया गया है, उसका कुछ नामकरण तो करना ही होगा, तो उसका नाम ईश्वर किया गया है। वह समग्र अस्तित्व है। और ऐसा जो योग में साधना के द्वारा अपने चित्त को निरुद्ध करने में समर्थ हो जाते हैं, उन्हें ऐसा अनुभूत होता है। कोई भी इसे आजमा के देख सकता है। यही इस सूत्र का अर्थ था। यहाँ पर कर्तापन का अभिमान निवृत्त हो जाता है निवृत्ति में, और कर्ता और कर्म इन सब का भी भान वो हो जाता है, निरुद्ध हो जाता है। क्योंकि कर्म का भाव तभी रहता है जब कर्तापन का भाव होता है, और कर्तापन का भाव अगर है तो कर्म का भी भाव रहेगा। तो कर्ता, कर्म, क्रिया, ये सब सब जो है तदाकार हो जाते हैं, कोई भिन्न तत्व नहीं रह जाता है। इसीलिए उसे केवल की अवस्था कहते हैं, केवलपन की अवस्था। तो यही यहाँ पर अर्थ था। ओम हरि।